शुशान्त राजपूत के मामले पर जिस तरह से एम्स की रिपोर्ट आई है और उसमें ये अधिकृत तौर पर कहा गया है कि ये आत्म हत्या का मामला था हत्या नहीं थी ये मामला इसका पटकशेप होने के बाद ये बात साफ है कि भारते जनता पार्टी ने इस मामले के उपर राजनिती की और देश के साथ जूट बोला गोधी मीडिया को साथ लेकर जिस तरह से भारते जनता पार्टी ने जन भावनाओं को बढ़का कर राजनेतिक लाप लेने की कोशिश की और पूरे देश में जिस तरह से बवाल मचाया और हम तो ये कहेंगे के पूरे देश का समाज का समय और धन और गोदी मीडिया में जिस तरह से इसका एक हवा क्रेट किया गया ये निसंदे धुर्वाग्यापूरण और शर्मनाख है भारतिय जनता पार्टी की ये पुरानी आदत रही है कि धरम जाती क्षेतरवाद के उपर और जनता की जन भावनाएं बढ़का कर भाजपा राजनेतिक लाब लेती आई है चाहे वो 2014 के या 19 के चुनाव हो उन में जिस तरह से राश्टवाद का मुद्दा सर्जिकल स्ट्राइक का मुद्दा उच्छाल कर जन भावनाएं बढ़काई गई और अब शुशान्त राजपूत के मामले के ओपर राजनेतिक लाब लेने के लिए खासकर बिहार में इसका फाइदा लेने के लिए जिस तरह से मीडिया हाइप क्रेट की गई ये निसंदे भारते जनता पार्टी के जन भावनाएं बढ़काकर राजनेतिक लाब लेने के उस घटिया तरीके को दर्शाता है जो अक्सर ये पार्टी धरम जाती क्षेतरवाद इलाकावाद के उपर बोट प्राप्त करती है आज जब पूरा देश के किसान बहुत दुखी हैं और जो बिल पास हुआ है उस बिल की वज़ा से जनांदोलन में उत्रे हुए हैं आज किसानों की समस्या से देश का ध्यान भटकाने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी ऐसे मुद्दों को उचाल कर ध्यान भटकाना चाहती है दूसरी और जिस तरह से उत्रपरदेश में एक बिटिया के साथ घिनावनी हरकत हुई उसका बलातकार और हत्या हुई उस मामले पर जिस तरह से ताना शाही रवईया अपनाया और देश में जो आक्रोश है उसको दवाने के लिए अकसर गोधी मीडिया के माध्यम से भाजपा ऐसा कुकृत्या करती आई है लेकिन अब समय आ गया है देश की जनता पहचान रही है किस तरह जन भावनाय बढ़का कर जन समस्याओं से ध्यान बढ़काने की भाजपा कोशिश करती आई है अब समय आ गया है कि भाजपा के इस दो मुही चरित्र का बेनकाब होना आवश्यक है और जनता खुद इसका हिसाब करेगी और बेनकाब करेगी भारते जनता पार्टी की इस घटिया सोच को